बारिश स्पेशल आपने भजिया तो कई तरह की खाई होगी, पर क्या कभी आपने आलू प्याज की रोटी खाई है? वो भी बारिश स्पेशल। तो चलिए आज मैं आपको यहाँ पर बहुत ही टेस्टी प्याज और आलू की रोटी बताऊँगी, जो बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही सिंपल तरीके से बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने दो कप गेहूँ के आटे में आधा कप बेसन मिलाया है और एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, उसको इस तरह से पतले पतले लच्छे में कट कर लिया है। आप प्याज को और भी ज़्यादा महीन चाहें तो कट करके डाल सकते हैं। अब यहाँ पर प्याज के बाद हम डालेंगे एक उबला हुआ आलू। आज की ये जो रोटी की रेसिपी है एकदम यूनिक है और बहुत ही टेस्टी है। आप इससे रोटी, पूड़ी, paratha कुछ भी बना सकते हैं। मैं ख़ास तौर से बारिश में रोटियाँ बनाती हूँ इस आटे की, तो थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी हींग डालेंगे। साथ में डालेंगे एक चम्मच भरकर कसूरी मेथी। आप यहाँ पर हरे धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बारिश के मौसम में हरा धनिया बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, इसलिए मेरी फ्रिज में भी आज ख़त्म हो गया है। मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ी सी हरी मिर्ची यहाँ पर डाली हुई है, महीन कट की हुई। अब हम डालेंगे नमक। तो नमक यहाँ पर थोड़ा सा लाइट रखना है हमें, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना है। सबसे लास्ट में बारी आएगी ऑयल की और थोड़ी सी हल्दी पाउडर की। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच ऑयल डाल दिया है और इसको हम हल्का सा पहले इसी तरह से मिक्स करेंगे बिना पानी डाले। अब यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे क्योंकि बेसन है और मार्केट का बेसन इतना अच्छा कलर नहीं देता है। थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे ना तो हमारी ये जो रोटियाँ हैं ना सिकने के बाद बिल्कुल ढाबे वाली रोटी की तरह लगेंगी। अब सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हमें यहाँ पर आटा लगाना है और आटा थोड़ा सा टाइट लगाइएगा। टाइट क्यों? क्योंकि इसमें नमक पड़ा हुआ है और आटे को हम थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो जैसे ही नमक पड़ा होता है ना आटे में तो वो हल्का सा गीला हो जाता है। तो आप आटे को स्टार्टिंग में थोड़ा सा टाइट लगाइए, जिससे कि जब हम रोटी बनाने जाएं तो ये सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ आटा रेडी हो गया है, तो अब ये रोटियाँ हम खाएंगे किसके साथ? तो इसके साथ एक स्पेशल सा भरता बनाती हूँ मैं, वो रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर उबले हुए आलू हैं जिनको मैंने मैश कर लिया था ताकि आलू ठंडे हो जाएं। अब यहाँ पर जाएगी दही। जी हाँ, ये भरता बहुत ही टेस्टी बनता है आलू और दही का। और महीन कट किया हुआ इसमें हम प्याज डाल देंगे, बिल्कुल महीन कट किया हुआ। अब यहाँ पर प्याज के बाद बारी आती है थोड़े से मिर्ची पाउडर की। तो मिर्ची पाउडर तीखा भरता अच्छा लगता है, लेकिन आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम ले लेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। ये जो भरता की रेसिपी है बहुत ही टेस्टी है और एकदम यूनिक सी लगती है, बच्चों और बड़ों को सभी को पसंद आएगी। तो चलिए चम्मच को रख देते हैं साइड में, इसको देसी तरीके से हाथ से मिक्स कर लेते हैं।
अब यहाँ पर थोड़ा सा मैंने सलाद भी कट करके रखा है, क्योंकि ये चीज़ें मैं डिनर में बनाने जा रही हूँ। मतलब ये रोटी, ये भरता, ये सब डिनर की तैयारी हो रही है, क्योंकि इस समय हमारे यहाँ बहुत अच्छी बारिश हो रही है। अब यहाँ एक चमचे में करेंगे थोड़ा सा घी गरम। हम भरते में तड़का लगाने जा रहे हैं। जैसे ही घी गरम हो जाएगा, हम डाल देंगे जीरा, साथ में डाल देंगे हींग। और जैसे ही ये दोनों चीज़ें भुनेंगी, थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दीजिए और एक हरी मिर्ची। इस तरह से घी में हरी मिर्ची जब आप भून कर डालेंगे भरते में तो वो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर लेकर आती है कच्ची मिर्ची की अपेक्षा। तो यहाँ पर जैसे ही मिर्चियाँ भुनेंगी और तड़का रेडी होगा तो इसको हम भरते के ऊपर इस तरह से डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप एक बार ये भरता बनाकर देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है। मेरे यहाँ बच्चों और बड़ों को सभी को बहुत पसंद है और इस भरते में दही थोड़ी सी खट्टी अच्छी लगती है। तड़का हमने मिक्स कर दिया है और अब भरते को हम साइड में रख देंगे और अब बारी आती है ये हरी मिर्ची की। यहाँ पर आज पूरी थाली स्पेशल सी तैयार होने वाली है। तो भरता रेडी है, सलाद रेडी है, आटा भी रेडी है। पहले हम रोटियाँ बनाएँगे और उसके बाद उसी तवे पर हम मिर्ची को तल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा अच्छे से मैंने टाइट लगाया था लेकिन सॉफ्ट हो गया है। इसका पेड़ा बनाइए और रोटी थोड़ी सी हल्की सी मोटी अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा पतली अच्छी नहीं लगती है। जब भी प्याज Besan ki Roti बने ना तो ये हल्की सी मोटी अच्छी लगती हैं। सूखा आटा डालेंगे और इसको हम बेल लेंगे। आपने बेसन और प्याज की रोटी कई बार खाई होगी, लेकिन एक बार ये जो मैंने आलू इसमें उबला हुआ मैश करके डाला है वो आप डालकर देखिएगा, रोटी बहुत ही खस्ता करारी बनती है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनती है। ये देखिए तो रोटी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है। अब तवा रख दिया था मैंने गर्म होने के लिए गैस पर, तो तवे पर डाल देंगे रोटी और इसको बढ़िया सा पलट लेंगे। Besan ki Roti ना थोड़ी सी धीमी धीमी आंच पर अगर आप सेकिए तो ज़्यादा अच्छी लगती है। दूसरी रोटी मैंने तवे पर डाल दी है और इस रोटी को हम धीमी आंच पर यहाँ पर सेक लेंगे ताकि ये जले भी ना और बहुत अच्छे से गुलाबी गुलाबी दोनों साइड सिक जाए। ढाबे पर तो तंदूर में या भट्टी में रोटियाँ सेकी जाती हैं, लेकिन आप घर में कैसे, मतलब चूल्हा वगैरह भी नहीं होता है अब शहरों में, तो मैं इस तरह से धीमी आंच पर गैस में सेकती हूँ ताकि रोटी भी अच्छी लगे और टेस्ट भी ढाबे वाला आए। ये देखिए तो बढ़िया सी रोटी हमारी सिक गई है। दूसरी रोटी को भी हम यहाँ पर सेक लेंगे और उसके बाद हम लगाएंगे थाली। तवा गरम है और तवे पर अभी मैं यहीं पर मिर्ची भी तलने वाली हूँ। थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और जिस तरह से ये जो मिर्ची मैं बना रही हूँ ना, ये मिर्ची आप तल कर भी रख सकते हैं, ये एक दो दिन आराम से चल जाती हैं, ख़राब भी नहीं होती हैं। तो गरम तेल में मिर्ची डाल देंगे और थोड़ा सा दूर हट जाइएगा, मिर्ची में चीरा लगा दीजिएगा। इससे मिर्ची छिटकती तो बहुत है, लेकिन हाँ एकदम से फटेगी नहीं। तो बस हल्का सा दूर रहते हुए उलटिए पलटिए और ये देखिए हमारी हरी मिर्ची भी तैयार हो गई है तड़के वाली। तो ये डिनर रेडी हो गया है और ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ था, सभी को बहुत पसंद आया। तो चलिए रोटियों में लगा लेते हैं घी और हम प्लेट लगा देते हैं। पहले मैं बिटिया रानी के लिए लगा दूँगी क्योंकि अभी हस्बैंड है नहीं, वो जब आ जाएँगे तब उनके लिए मैं रोटियाँ सेकूँगी। तो पहले मैं यहाँ पर अपनी गुड़िया रानी के लिए प्लेट लगा देती हूँ। ये भरता रेडी है और इसके ऊपर इस तरह से मिर्ची रख कर सर्व कीजिए, बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पर मैंने मिर्ची रख दी है, ये तीखी नहीं है और अगर तीखी मिर्ची हो तो बच्चे नहीं खाते हैं, लेकिन ये तीखी मिर्ची नहीं है तो मैंने उसके लिए भी रख दी है। सलाद रख देंगे, रोटी रख देंगे और रख देंगे ये टेस्टी सा दही वाला आलू का भरता। एक बार ये थाली बना कर देखिएगा, देसी बिल्कुल गाँव वाली थाली है और खाने में इतना मज़ा आएगा आपको कि जैसे आप कहीं रेस्टोरेंट वगैरह में बैठकर खा रहे हों। तो आप एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपको कैसी लगी मेरी ये टेस्टी सी थाली मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंजॉय कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।